Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे socialist party के बारे में। जी हाँ, पिछले Video तक हम लोगों ने Chapter का एक मेजर पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, जो One-Party Dominance वाला एरा रहा है 1967 के पहले तक का, वो समझाया। और लास्ट टॉपिक जो हम पढ़ के आए उसमें हमने आपको क्या बताया कि ऐसा नहीं कि जब वन पार्टी का डोमिनेंस था, जब पूरा का पूरा कांग्रेस सिस्टम प्रिवेल कर रहा था, उस समय पे अपोजिशन पार्टीज नहीं थी। अपोजिशन पार्टीज थी, एक दो नहीं, बहुत सारी अपोजिशन पार्टीज थी। तो हम कह सकते हैं एक गुलदस्ता बना हुआ था, ठीक है। एक पूरी तरह से आप जैसे देखोगे तो अलग-अलग तरह की मल्टी पार्टीज ऑपरेट कर रही थी कंट्री में, बस ये था कि पॉलिटिकल पावर नहीं थी। तो वो जो पॉलिटिकल पार्टीज थी कंट्री में, उनमें कौन-कौन सी थी? तो socialist party हो गया, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया हो गया। हम इन सभी पार्टीज के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो ये Video इसके बाद आने वाले जो वीडियोज है तो एक एक करके आप सारी पार्टीज के बारे में पढ़ोगे। स्टार्ट हम socialist party से करते हैं। अब देखिए यहाँ पे दो तीन चार डिस्क्लेमर हैं, ठीक है, एक साथ सारे डिस्क्लेमर दे देता हूं। सबसे पहली चीज तो क्या है कि ये जो टॉपिक है यूजुअली इस पे क्वेश्चन आते नहीं है, तो हम क्यों पढ़ रहे हैं सर? पढ़ना जरूरी है। क्यों? क्योंकि आपको पॉलिटिकल स्ट्रक्चर समझ में आएगा। पिछले Video में पढ़ के आए हो ना कि जैसे इमरजेंस ऑफ अपोजिशन पार्टीज, तो अपोजिशन पार्टीज इमर्ज हो रही थी कब? जब टाइम पीरियड था One-Party Dominance का। तो वो जो अपोजिशन पार्टीज इमर्ज हुई थी कौन कौन सी थी उन्हें समझ तो लें हम थोड़ा, ठीक है। तो आपको एकदम बहुत डिटेल में ऐसे नहीं जाना कि socialist party के लीडर्स के नाम याद कर रहे हैं हम बैठ के, लेकिन एक आइडिया होना चाहिए कि अच्छा ये socialist party है, क्योंकि आज जो आप पार्टीज देखते हो ना तो उनका कहीं ना कहीं रूट्स आपको इधर मिल जाएगा। अर्ली डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स जो है वो समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो उस हिसाब से हम एक एक करके सारी पॉलिटिकल पार्टीज को पढ़ते चलेंगे जो उस समय पे मेजर अपोजिशन पार्टीज की तरह इमर्ज हुई थी। स्टार्ट करते हैं socialist party के साथ में। तो the origin of socialist party can be traced back to the mass movement stage of the Indian National Congress in the pre-independence era. अभी जो socialist party है ना, ये पहले किस नाम से जानी जाती थी पता है? कांग्रेस socialist party के नाम से। मतलब आप देखेंगे कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है थी, ठीक है, तो उस इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदर क्या था कि अलग-अलग सेक्शन के लोग थे। हमने पढ़ के आए हैं कि सोशल और आइडियोलॉजिकल कोलिजन की तरह, तो कुछ सेक्शन के लोग ऐसे भी थे जो सोशलिस्ट आइडिया से बहुत ज्यादा इंस्पायर हुए थे। सोशलिस्ट आइडिया, आइडियाज क्या है, तो उसे आप ऐसे समझिए कि, अ, जो वर्कर्स हैं उनके बीच में क्या है, रिसोर्सेज का डिस्ट्रीब्यूशन बराबर हो। कहीं ना कहीं हम इसे क्या कह सकते हैं कि गांधी जी का जो एक आइडिया था, ठीक है, तो गांधीज्म से इंस्पायर्ड थे, मार्क्सिज्म से इंस्पायर्ड थे। तो उन लीडर्स ने पॉलिटिकल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने के लिए कांग्रेस के अंदर ही एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई जिसे कांग्रेस socialist party कहा गया, ठीक है। तो यहां पे क्या है कि 1934 में the Congress Socialist Party was formed within the Congress. Roots समझ में आएगी, देखो the Congress Socialist Party was formed within Congress in 1934 By a group of young leaders who wanted a more radical and egalitarian Congress. Radical and egalitarian मतलब क्या है कि egalitarian यानी समान रूप से हर इंसान के पास में क्या हो, समानता की बात की जा रही है। Egalitarian कांग्रेस मतलब कि कुछ लीडर्स ऐसे थे कांग्रेस के जो कांग्रेस को एक इगैलिटेरियन पार्टी बना के रखना चाहते थे, ठीक है, जो सोशलिस्ट लाइन पे काम करना चाहते थे। तो उन्होंने क्या है कि कांग्रेस socialist party कांग्रेस के अंदर ही बना ली, ठीक है। अब कौन थे ये लीडर्स? तो जैसे आप आ, नाम पढ़ते हो तो इसमें क्या जाएंगे, राम मनोहर लोहिया आ जाएंगे, ठीक है। राम मनोहर लोहिया के साथ में आप जैसे देखोगे तो Acharya Narendra Dey जो हैं, तो ये प्रोमिनेंट लीडर्स थे, ठीक है। अब आप बोलोगे हाँ सर ये नाम पहली बार सुन रहे हैं, तो क्या होता है ना कि हम मेन स्ट्रीम सोसाइटी में जब पढ़ते हैं चीजों को तो कुछ कुछ मोटे माटी नाम ध्यान रह जाते हैं हमारे को टेंथ इलेवंथ तक जो हमने पढ़ के आए। लेकिन अब आप Political Science के स्टूडेंट हो तो आपको सारी चीजें क्या होना चाहिए, थोड़ा सा हर डायमेंशन में नॉलेज होना चाहिए। तो जो कांग्रेस पार्टी के अंदर कांग्रेस socialist party बनी तो उसके फाउंडर्स में जैसे Acharya Narendra Dey जो है, राम मनोहर लोहिया जो हुए, तो ये प्रोमिनेंट लीडर्स थे, ठीक है। तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ते चलते जो बॉक्स में डिटेल दी हम, तो freedom fighter and founding president of the Congress Socialist Party, ठीक है, फ्रीडम फाइटर थे कांग्रेस socialist party के फाउंडिंग प्रेसिडेंट में से एक। Jailed several times during freedom movement, active in peasant movements, ठीक है। तो जो पीजेंट मूवमेंट होते थे, आप दिखाया ना मैंने आपको कि socialist party क्या एगेलिटेरियन सोसाइटी बनाना चाहती है, तो पीजेंट्स वर्कर्स इनको अपने साथ जोड़ के रखना चाहती है, तो पीजेंट मूवमेंट में बहुत ज्यादा एक्टिव रहे। स्कॉलर ऑफ बुद्धिज्म, बुद्धिज्म से इंस्पायर्ड थे, उसके बारे में ज्ञान रखते थे काफी सारा। After independence led the Socialist Party and the Praja Socialist Party. अभी आपके मन में डाउट आया होगा कि दो पार्टी कैसे हो गई है, वो भी मैं समझाऊंगा। तो पॉलिटिकल पार्टीज, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर आप देखोगे उठा के, ठीक है, तो हर पॉलिटिकल पार्टी में आपको क्या देखने को मिलेगा कि बहुत सारे डिफरेंसेस, बहुत सारे स्प्लिट्स, बहुत सारे मर्जर होते आए हैं इंडिपेंडेंस के पहले से, इंडिपेंडेंस के बाद से, ठीक है। दोनों ही टाइम से क्या है कि आज जो आप पॉलिटिकल पार्टी, आज जो आप कांग्रेस देख रहे हो ना, ये कांग्रेस मतलब हाथ के पंजे वाली, और जो कांग्रेस जिसने आजादी दिलवाई, दोनों अलग हैं। जी हाँ, दोनों अलग है। बैल, दो बैलों वाली कांग्रेस थी कब? दो बैलों वाली कांग्रेस हुआ करती थी जब जो इंडिपेंडेंस मिली हमें जवाहरलाल नेहरू वाली, और ये आज हाथ का पंजा कहां से आया? तो कहानी है, ये सारी कहानी जब आप सारे चैप्टर्स को पढ़ोगे अपने आप समझ में आ जाएगी। तो उसी तरह से हम socialist party की अगर बात करें स्पेसिफिकली, तो कब फॉर्म हुई, कैसे फॉर्म हुई, वो बता दिया मैंने आपको। तो कांग्रेस के अंदर ही समाई हुई एक पॉलिटिकल पार्टी थी। अब क्या होता है, देखो 1948 में चीजें बदलती है। 1948 में आजादी मिल गई। आजादी मिलने के बाद जो कांग्रेस थी जो बहुत ज्यादा इंक्लूसिव थी, तो इंक्लूसिव बाद में भी रही, लेकिन वो धीरे धीरे क्या होता है उसमें बदलाव आते हैं। तो 1948 में क्या होता है, Congress amended its constitution to prevent its member from having a dual party membership, ठीक है। तो कांग्रेस ने अपना कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करते हुए 1948 में क्या बोल दिया कि भैया अब हम हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड कर रहे हैं। जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी उसने कहा कि कोई भी मेंबर इंडियन नेशनल कांग्रेस का दो पार्टी का मेंबरशिप नहीं ले सकता है, ठीक है, दो पार्टी की मेंबरशिप नहीं ले सकता है। तो उसके चलते क्या हुआ, उसके चलते यहां पे जो डुअल पार्टी मेंबरशिप है वो खत्म कर दिया गया। तो जो कांग्रेस socialist party कांग्रेस के अंदर थी ना, तो कांग्रेस socialist party बाहर निकल आई, उन्होंने बोल दिया तुम रखो कांग्रेस, हम बन जाते हैं socialist party, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, this force the socialist to form a separate socialist party in 1948।
तो socialist party 1948 में स्प्लिट हो जाती है जो इंडियन नेशनल कांग्रेस था उससे। अब देखो शब्द एक एक शब्द में एक एक एक्सप्लेनेशन रहता है। क्या होता है कि कांग्रेस के अंदर जो सोशलिस्ट लीडर थे, सोशलिस्ट मतलब क्या हो गए, तो socialist are not communist nor they are liberal, they are in the middle. आप आइडियोलॉजीज को जब पढ़ते हैं ना, थोड़ा सा क्लास इलेवेंथ में जो पढ़ के आए तो एक्सपेक्ट करता हूं कि आपको ध्यान होंगी, ठीक है। आइडियोलॉजीज को जब हम पढ़ते हैं तो आइडियोलॉजीज क्या होती है, लेफ्ट, ठीक है, लेफ्ट आइडियोलॉजीज होती है, राइट आइडियोलॉजीज होती है, ठीक है। राइट में जैसे आप यहां लेफ्ट में देखोगे तो क्या हो जाएगा, कम्युनिस्ट, कम्युनिस्ट जो है तो कम्युनिस्ट क्या है, एकदम लेफ्टिस्ट हो गए सबसे ज्यादा, ठीक है। राइट में जैसे देखोगे तो फासिस्ट जो होते हैं, हिटलर वगैरह, ठीक है, मुसोलिनी वगैरह, तो राइट में जैसे आप देखोगे तो फासिस्ट क्या हो गए, एकदम राइटिस्ट हो गए। अब बाकी जो दूसरी आइडियोलॉजी रहती है ना वो सेंटर में आती है थोड़ी सी, तो सोशलिस्ट हो गए, ठीक है। यहाँ पे आप क्या देखोगे तो डेमोक्रेटिक लिबरल्स हो गए, ठीक है, लिबरल डेमोक्रेसी जिसको क्या है socialist party बहुत अपहोल्ड करती थी। तो आप ऐसे समझ लो कि जो सोशलिस्ट लीडर होते हैं ना वो एक्सट्रीम लेफ्ट में नहीं होते, इसी तरह से वो कम्युनिस्ट पार्टी से अलग है। ये सारी चीजें आप ग्रेजुएशन में पढ़ोगे बहुत अच्छे से जब आप आइडियोलॉजीज को इन डिटेल पढ़ोगे। बाकी मैं आपको अभी कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूं, मैं आपको सिंपल सी बात बताना चाहता हूं कि जो सोशलिस्ट लीडर होते हैं, जैसे यहां पे लिखा ना सोशलिस्ट, तो they were not the part of communist nor they were the centrist, वो एकदम सेंटर में भी नहीं थे जो कांग्रेस की बात माने। वो क्या चाहते थे, वो इगैलिटेरियन कांग्रेस को बनाना चाहते थे। तो they were more or less tilted towards the left, ठीक है, tilted towards the left, but they did not believe in the radical ideas of leftist, ठीक है। जो कम्युनिस्ट एकदम लेफ्ट पार्टी है ना, उसके रेडिकल आइडियाज जो हैं, जैसे जो बोल्शेविक रेवोल्यूशन से, रशियन रेवोल्यूशन से जो निकल के आए, जो आप चाइना की पार्टी को देखते हो, ठीक है, तो वैसे रेडिकल आइडियाज को सपोर्ट नहीं करते थे, वो गांधीज्म को सपोर्ट करते थे। अब जैसे गांधी जी भी क्या बोलते थे, गांधी जी भी तो ये कहते थे कि आ, क्या होना चाहिए, एक तरह से ग्राउंड लेवल पे, ग्राउंड लेवल से जो बॉटम टू टॉप डेवलपमेंट होना चाहिए, ठीक है, पंचायती राज को सपोर्ट करते थे। तो उस तरह के गांधी गांधीज्म, मार्क्सिज्म जो आइडियाज हैं उन्हें सपोर्ट करने वाले जो थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ टिल्टेशन दिखाते हैं, जो इक्वालिटी की बात करते हैं, वो सोशलिस्ट थे। तो इस तरह के जो सोशलिस्ट लीडर थे कांग्रेस में, जब कांग्रेस ने ये बोल दिया कि डुअल सिटीजनशिप नहीं रख सकते हो, तो उसके उस तरह के जो सोशलिस्ट लीडर्स थे वो बाहर निकल आए, ठीक है, and they formed separate socialist party in 1948, इतना ध्यान रखना, ठीक है। तो इस तरह से कांग्रेस socialist party से socialist party बनी, ठीक है, कांग्रेस socialist party से socialist party बनी। चलो अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है, तो the party's electoral performance caused much disappointment to its supporters. अब क्या होता है 1952 में जो चुनाव होते हैं, 51 52 में जो जनवरी में ब्रॉडली होते हैं, हमने पढ़ के आए अभी पिछले वीडियोस में, तो उसमें क्या होता है कि जो चुनाव में पार्टिसिपेट किया ना socialist party ने, तो socialist party को कुछ ज्यादा खास हाथ लगा नहीं, ठीक है, socialist party को कुछ ज्यादा खास हाथ लगा नहीं, ठीक है। Though the party had presence in most of the state of India, it could achieve electoral success only in few pockets, ठीक है, कुछ ही आसपास के, मतलब कुछ ही गिने चुने क्षेत्रों में कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जीत होती है। ये देखो आप क्या है, तो कांग्रेस का जो फर्स्ट मतलब कांग्रेस को जैसे अगर आप देखोगे तो कितने 364 सीट्स मिले थे। उसके बाद अगर आप socialist party को देखोगे तो मात्र 12 सीट मिली थी। और यही चीज हमने एग्जाम्पल में भी पढ़ी थी क्या कि socialist party का वोट शेयर तो अच्छा था, 10% वो वोट जो है जनता ने 10% वोट दिए, लेकिन सीट्स बहुत कम मिली, 3% सीट भी नहीं मिल पाई ढंग से। आगे समझ में? तो इस तरह से क्या है कि socialist party जो थी तो socialist party उतना अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं कर पाई इलेक्शंस में। क्या इसका मतलब socialist party खत्म? नहीं, अभी नहीं खत्म हुई, ठीक है। अब जैसे क्या है कि socialist party जो थी तो it believed in the ideology of democratic socialism. बताया ना मैंने कि डेमोक्रेटिक सोशलिज्म में विश्वास रखती है socialist party, जो क्या कहती थी कि सारे रिसोर्सेज जो है इक्वली बंटना चाहिए। देखो डेमोक्रेटिक सोशलिज्म जो है ना तो वो राइट की तरफ भी झुका हुआ है, ठीक है, लेफ्ट की तरफ भी झुका हुआ है, मतलब लिबरल भी है, लिबरल होने के साथ साथ में क्या है, लिबरल होने के साथ साथ में सोशलिस्ट भी है, ठीक है। तो डेमोक्रेसी अगर आप एक एक शब्द को समझोगे तो democracy is derived from liberalism, ठीक है। लिबरल कंट्रीज जो होती है वो डेमोक्रेसी की बात करती है, ठीक है। लिबरलिज्म वाला जो आइडिया है वो डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता है, सोशलिज्म वाला आइडिया तो स्टेट कंट्रोल्ड ओनरशिप को सपोर्ट करता है। तो ये सोशलिज्म जो है तो वो किसको सपोर्ट करता है, जैसे आप देखोगे तो सोशलिज्म एक लेफ्ट की आइडियोलॉजी हो गई है, तो यहाँ लेफ्ट और राइट की शादी हो गई है, ठीक है। लेफ्ट राइट का मिला जुला संयोग जो है ना वो socialist party की आइडियोलॉजी थी। आगे समझ में? तो एक्सट्रीम किधर भी नहीं जा रही है सोशलिज्म, मतलब जो socialist party है, तो socialist party believed in the idea of democratic socialism. तो इस तरह से अगर आपको मान लो कि आइडियोलॉजीज वगैरह को समझाना हो तो ऐसे आपको बताना चाहिए क्या कि Socialist Party believed in the idea of democratic socialism which distinguished them from both Congress as well as from communist, ठीक है। अब डेमोक्रेटिक सोशलिज्म के इधर आ जाओगे लेफ्ट में तो वो कम्युनिस्ट हो गए, और डेमोक्रेटिक सोशलिज्म के राइट में आ जाओगे तो वो कांग्रेस के जो उस समय लीडर्स थे वो हो गए। आगे समझ में? तो इस तरह से वो सेंटरिस्ट हो जाएगी अगर देखा जाए दोनों एक्सट्रीम पॉइंट्स को तो, ठीक है। तो socialist party जो है तो with the tiltation of left, ठीक है, with the tiltation of left but it was in the centre, तो लेफ्ट सेंटरिस्ट पार्टी कहेंगे। लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट में कंफ्यूज मत होना, आगे हम लेफ्ट और राइट अच्छे से बताएंगे अगले चैप्टर में जब हम पढ़ेंगे तो लेफ्ट और राइट ओरिजिनेट कहां से हुआ। अभी आपको इतना पता है ना कि कम्युनिस्ट आइडियोलॉजीज, लिबरल आइडियोलॉजीज, उनके बीच में जो बेहतर था, ठीक है, जो नियो लिबरल्स रहे, ठीक है, खैर मैं आपको बड़े बड़े शब्द बता के डराना नहीं चाहता हूं, सिंपल आप आइडिया को समझ लो। तो socialist party believed in democratic socialism, जिसके चलते वो लिबरल आइडियाज को भी अपहोल्ड करती थी, सोशल आइडियाज को भी अपहोल्ड करती थी, ठीक है। और वही चीज उसको अलग बनाती थी कि कांग्रेस के एक्सट्रीम पॉइंट से भी और कम्युनिस्ट पार्टी के भी एक्सट्रीम पॉइंट से। और इसी तरह से वो कम्युनिस्ट पार्टी से अलग है, वो रेडिकल प्रोग्राम से विश्वास नहीं रखती है, ठीक है। वो क्या करती है, इगेलिटेरियन समानता चाह रही है, लेकिन उस तरीके से नहीं जिस तरह से कम्युनिस्ट पार्टी चाह रही है कि हथियार उठा लिए जाए, ठीक है, वो पॉइंट है। अब आगे ना समझ में एक्सप्लेन कर दिया मैंने आपको। तो the socialist faced a dilemma when in 1955 the Congress declared its goal to be the socialist pattern of society. लेकिन socialist party को चक्कर कब आ गए पता है? चक्कर जब आ गए जब कांग्रेस ने खुद कह दिया कि वो अपने डेवलपमेंटल प्रोग्राम में सोशलिस्ट अप्रोच को अडॉप्ट करना चाहती है, inspired from the Soviet Union, ठीक है। तो अब 1955 आते आते जैसे अगर आप देखोगे, अभी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में जो प्लान डेवलपमेंट की बात करेंगे, तो जैसे आप देखेंगे सेकंड फाइव ईयर प्लान में क्या होता है कि कांग्रेस जो है, तो कांग्रेस क्या बोलती है कि कांग्रेस जो डेवलपमेंट करवाना चाहती है वो सोशलिस्ट पैटर्न पे करवाना चाहती है। तो अब और यही यही पॉइंट था जो हमने पहले डिस्कस करके आए कि इंक्लूसिव नेचर बहुत था। अब कांग्रेस ने क्या कर दिया, अपने ही एक फ्रैक्शन को ऐसा बता दिया क्या कि वो सोशलिस्ट आइडियाज को भी अपहोल्ड करेंगे, जो कि एजेंडा किसका था, socialist party का। तो socialist party को तो ऐसा लगा तो हम क्या जॉब छोड़ दें अब, ठीक है, वो वाली स्थिति हो गई। तो thus it became difficult for the socialist to present themselves as an effective alternative to the Congress. तो जो बात socialist party बोल रही वही बात कांग्रेस भी बोल रही, कांग्रेस के अंदर के लोग भी बात कर रहे हैं। तो socialist party के पास तो फिर कोई ऑप्शन ही नहीं रहेगा कि वो एक अल्टरनेटिव की तरह इमर्ज होकर आए। पहले तो वो बोल भी सकते थे कि they supported democratic socialism which is different from Congress and communist, ठीक है, लेकिन अब 1955 के बाद में तो ये स्थिति हो गई कि socialist party जो है वो भ्रम में आ गई एक तरह से, आया समझ में। तो some of them led by Ram Manohar Lohia increase their distance from and criticism of Congress party. तो फिर उन्हें भी ऐसा लगने लगा कि हम जो बात कर रहे हैं, socialist party जो बात कर रही वही कांग्रेस भी करने लगी है, तो फिर लीडर्स भी कांग्रेस के नजदीक आने लगे। Ashok Mehta advocated a limited cooperation with the Congress, ठीक है, तो उन्होंने बोल दिया कि कांग्रेस के साथ चलो एक लिमिटेड कोऑपरेशन इंश्योर किया जा सकता है, क्योंकि वो भी हमारे ही आइडिया को क्या कर रहे हैं, हमारे आइडिया में बिलीव करने लगे। अब आगे समझ में ये सारी चीजें हैं। अब देखो Ram Manohar Lohia, Ashok Mehta, these they were the prominent leaders, ठीक है, ये प्रोमिनेंट लीडर्स थे, जैसे जयप्रकाश नारायण हो गए, तो ये सब जो कांग्रेस socialist party उस समय से ही फाउंडर मेंबर्स की तरह, तब वो यंग हुआ करते थे, आजादी मिलते मिलते वो बूढ़े हो गए और पार्टी ने भी अपना कह सकते हैं कि स्ट्रक्चर बदल लिया। The socialist party went through many splits and reunions leading to the formation of many socialist parties such as Kisan Mazdoor Praja party, ठीक है, Kisan Mazdoor Praja party, the Praja socialist party, the Samyukt socialist party. अब थोड़ा सा मैं आपको यहां पे समझा देता हूं कि कंफ्यूजन ना हो। देखो क्या है, 1934, ठीक है, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, आपसे हो सकता है एग्जाम में ना पूछा जाए, आपसे हो, मतलब ना पूछा जाए कि यार तो चैप्टर ही नहीं आ रहा है, तो उस हिसाब से जो पार्टीज हैं अलग अलग कांग्रेस सिस्टम आएगा, लेकिन ये सारी पार्टी का सिस्टम नहीं पूछेंगे, फिर भी आपको एक आइडिया होना चाहिए, उसलिए बता रहा हूं मैं। 1934 में जैसे अगर आप देखोगे तो Congress socialist party short form में लिखे चलेगा ना, कांग्रेस socialist party बनी थी which was in Indian National Congress only, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस का ही पार्ट था। अब क्या होता है इसके बाद में आप देखोगे ना तो ये इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस 1948 में क्या बोल देती है, 1948 में बोल देती है कि भैया देखो डुअल सिटीजनशिप नहीं, मतलब डुअल मेंबरशिप नहीं ले सकते हो आप किसकी, दो पार्टीज की। तो उसके चलते जो सोशलिस्ट थे they came out and formed socialist party. अब ये socialist party बन गई एक, इंडियन नेशनल कांग्रेस से बाहर निकल के यही Congress party, Congress socialist party जो थी वो socialist party में कन्वर्ट हो गई, ठीक है। अब ये जो socialist party में कन्वर्ट हुई ठीक है, कुछ नहीं हुआ, दो मिनट के लिए हम इसको वापस कंटिन्यू करते हैं। तो जो socialist party थी, ठीक, अब ये जो socialist party थी आ, हाँ, तो ये socialist party जो बनी ना हमारी, ये जो socialist party है तो इसमें क्या होता है, इसमें मर्जर्स होते हैं। मर्जर्स किसके होते हैं, तो 1948 में सिर्फ socialist party थी। 1948 के बाद में जैसे अगर आप देखोगे तो मैंने आपको बताया कि किस, किसान मजदूर प्रजा पार्टी, किसान किसान मजदूर प्रजा पार्टी जो है, तो कृपलानी जो थे, ठीक है, उन्होंने क्या कर लिया, socialist party के साथ में हाथ मिला लिया। तो किसान मजदूर प्रजा पार्टी जो थी, ठीक है, और socialist party दोनों मिल गई, तो दोनों के मिलने से क्या बना पता है, दोनों के मिलने से ये बना प्रजा socialist party. तो इससे प्रजा socialist party बनी है। अब आपको ध्यान हो तो मैंने स्टार्टिंग में यहां बताया था आपको, ठीक है, कि Acharya Narendra Dey जो है, तो after independence led socialist party and later the Praja socialist party. तो 52 में क्या होता है, 52 में जैसे आप देखोगे तो जो socialist party थी और किसान मजदूर प्रजा पार्टी जो थी, तो ये दोनों मिलके प्रजा socialist party बन जाती है। अब ये प्रजा socialist party में भी जैसे अगर आप देखोगे तो आगे जाके स्प्लिट हो जाता है। प्रजा socialist party में से संयुक्त socialist party बाहर निकल के जाती है, मतलब कुछ लीडर्स बाहर निकल के संयुक्त socialist party बना लेते हैं। तो इस तरह से क्या है कि socialist party की पूरी कहानी चलती रही है, ठीक है। तो आपको इतना पूरा स्ट्रक्चर में घुसना नहीं है, लेकिन एक रेफरेंस ध्यान होना चाहिए कि हाँ कैसे क्या चीजें इवॉल्व हुई है, ठीक है। तो this was all about socialist party. I hope you enjoyed it. आपको सारी चीजें समझ में आई है कि आखिर कहानी है क्या, ठीक है। तो जयप्रकाश नारायण, अच्युत पटवर्धन, अशोक मेहता, Acharya Narendra Dev, Ram Manohar Lohia and S M Joshi were among the leaders of socialist parties. और सोशलिस्ट पार्टीज को जैसे अगर आप देखोगे तो उस समय पे जो socialist party, Praja socialist party, उसी के क्या है, उसी के ब्रांचेस निकले हैं बहुत सारे। तो many parties in contemporary India, जैसे समाजवादी पार्टी हो गया, राष्ट्रीय जनता दल हो गया, जनता दल यूनाइटेड, ठीक है, Janata Dal secular, trace their origins in the socialist party. फिर क्या है कि नाइनटीन सेवेंटीज के बाद में और जैसे पॉलिटिकली पॉलिटिकल एक्टिविटीज डाइवर्स होते चले गई, तो इन्हीं पार्टीज में से जिसका पेरेंट आप देखोगे तो socialist party है, और उसके पहले पेरेंट देखोगे तो कांग्रेस socialist party है, उसी में से स्प्लिट होते चले गए। आगे समझ में? तो बेसिकली इनका कोर आइडिया क्या था, आज तो आइडिया कुछ नहीं है, आज, आज पॉलिटिकल पार्टीज आइडियोलॉजी के बेसिस पे काम करती कहां है, आज तो पॉलिटिकल पार्टीज पावर के बेसिस पे काम करती है। लेकिन आप जैसे देखोगे तो इनिशियली जो socialist party थी उसका बेसिक आइडिया क्या था, डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, ये ध्यान रखना है आपको। आशा करते हैं सारी चीजें आपको समझ में आई है, socialist party का स्ट्रक्चर पूरा समझ में आ गया है। तो इसी तरह से Magnet Brains पर सारे Subjects Available हैं, ठीक है, सभी सारी चीजें जो है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available हैं। ये वीडियो लेक्चर्स आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। वेबसाइट पर देखने के लिए आपको क्या करना है, मतलब वेबसाइट पर अरेंज मिल जाएगा, अलग कुछ नहीं है, ठीक है। वेबसाइट पर आपको अरेंज मिल जाएगा, magnet brains dot com search करना है। Magnet brains dot com search करते से ही आपके सामने क्या होगा, इस तरह से वेबसाइट खुलेगी। वेबसाइट में आप क्या करेंगे, वेबसाइट में आप क्लास सेलेक्ट करेंगे। तो क्लास सेलेक्ट करते से ही, क्लास सेलेक्ट करते से ही जैसे आपने क्लास टेंथ सेलेक्ट करी तो क्लास सेलेक्ट करते थे उस क्लास में जितने Subjects हैं वो Subjects आपके सामने आएंगे। आपको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है उस सब्जेक्ट पे क्लिक करो, ठीक है, तो उस सब्जेक्ट के चैप्टर, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ आ जाएंगे। फिर आपको क्या करना है, घर बैठे आराम से सिलेबस कंप्लीट करना है। और ये सिर्फ class 12th के लिए नहीं है, Kindergarten से class 12 तक के लिए सभी Subjects के लिए सब कुछ Available है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.